नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का <clears throat> Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UP triple S C P E T 2021 के लिए हम जो भूगोल का क्रैश कोर्स स्टार्ट किए हुए हैं, उसका जो अगला भाग है पार्ट एट है, उसको आज हम कंप्लीट करेंगे। तथा पार्ट एट में आज हम पढ़ने वाले हैं खनिज तथा ऊर्जा संसाधनों के बारे में। विशेषकर हम इसमें हम किस पे फोकस करेंगे, विशेषकर हमारा फोकस रहेगा भारत के खनिज एवं ऊर्जा संसाधनों पर। यह जो टॉपिक है आपके सिलेबस में क्लियरली मेंशन है कि जो बच्चे पीईटी का एग्जाम देने जाएंगे उनको भारत के खनिज तथा ऊर्जा संसाधनों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो दोस्तों, इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते हैं उन सभी को आज के इस लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे। सामने आपको जो pdf दिख रहा है और खनिज तथा ऊर्जा संसाधनों का, यह एनसीईआरटी बुक का pdf है। तो एनसीईआरटी की जो बुक है उसमें जो चैप्टर दिया गया है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन का, उससे रिलेटेड और जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट जो आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट हो सकते हैं उन सभी को सिर्फ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो केवल हाईलाइटेड मैंने यहाँ पे हाईलाइट भी किया हुआ आप सामने देख रहे हैं, जो जो चीज़ें आपको पढ़नी है उसको मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया है। सिर्फ उन्हीं पोर्शन को हम फोकस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी होंगे। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट हैं जो आज हम कवर करेंगे और भारत के खनिज एवं ऊर्जा संसाधनों से रिलेटेड। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। इसके साथ अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आप बात याद रखिए खनिज संसाधनों संसाधनों के प्रकार कितने हैं। तो आप याद रखिएगा खनिज संसाधनों के दो प्रकार होते हैं, कौन-कौन से, धात्विक और अधात्विक। यानी कि धातु, धात्विक को हम धातु कहते हैं और अधात्विक को अधातु कहते हैं। तो आप याद रखिएगा जो खनिज संसाधन हमारे इनको दो भागों में बांटा गया है, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज। अगर हम धात्विक खनिज की बात करें तो धात्विक खनिज को भी अगेन दो भागों में बांटा गया है, लौह और अलौह में। तो इसे आप याद रखिए, अगर लौह की बात करें तो लौह में आपका हो जाएगा लोहा, मैग्नीज। अगर हम अलौह की बात करें तो आपका हो जाएगा तांबा, बॉक्साइट इत्यादि। वहीं अगर हम अधात्विक खनिज की बात करें तो इसको भी दो भागों में बांटा गया है, ईंधन खनिज और अन्य अधात्विक खनिज। ईंधन खनिज में आपका हो जाएगा कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस इत्यादि। वहीं अगर हम अन्य अधात्विक खनिज की बात करें तो इसमें आपका हो जाएगा माइका, चूना प्रस्तर, ग्रेफाइट। तो ये जानकारी आपको याद रखना है कि जो खनिज हैं उनको दो भागों में बांटा गया है, धात्विक खनिज और अधात्विक खनिज, तथा धात्विक खनिज को अगेन दो भागों में बांटा गया है, लौह और अलौह में, तथा अधात्विक खनिज को भी दो भागों में बांटा गया है, ईंधन खनिज और अन्य धात्विक खनिज। तो पहली चीज़ आपको याद रखनी है, इसे आप अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा। इसके बाद हम याद रखिए, देखिएगा आप धातु के स्रोत, धातु के स्रोत धात्विक खनिज हैं, जैसे लोहा, लौह अयस्क, तांबा एवं सोना, तांबा एवं सोना आदि से धातु उपलब्ध होते हैं और इन्हें धात्विक खनिज श्रेणी में रखा गया है। धात्विक खनिजों को लौह और अलौह धात्विक श्रेणी में बांटा गया है। लौह जैसा कि आप जानते हैं लोहा है, वे सभी प्रकार के खनिज जिसमें लौह अंश समाहित होता है, जैसे लौह अयस्क, वे लौह धात्विक होते हैं जिन्हें लौह अंश नहीं होता। तो इसे आप याद देखिएगा। तथा वे और मतलब आप याद देखिएगा, वे धात्विक खनिज जिनमें लौह का अंश, लोहे का अंश नहीं पाया जाता, उसको हम कहते हैं अलौह धात्विक खनिज। इसे भी आप ध्यान दीजिए, जैसे आपका हो जाएगा तांबा और बॉक्साइट। तथा जिनमें लौह का अंश पाया जाता है उसको हम कहते हैं लौह खनिज, जैसे लोहा, सोना इत्यादि आपका हो गया। तो इसे आप याद रखिए। अगर हम अधात्विक खनिज की बात करें तो यहाँ पे अधात्विक खनिज या तो कार्बनिक उत्पत्ति के होते हैं, जैसे जीवाश्म ईंधन, जिन्हें खनिज ईंधन के रूप में भी हम जानते हैं। तो इसे भी आप याद देखिएगा। तथा ये पृथ्वी में दबे प्राणी तथा पादप जीवों से प्राप्त होते हैं, जैसे आपका कोयला हो गया और आपका पेट्रोलियम हो गया, ये अधात्विक खनिज के श्रेणी में आते हैं। तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद कुछ क्षेत्रों की अगर हम बात करें जहाँ पे आपको खनिज देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं भारत में अधिकांश जो धात्विक खनिज है प्रायद्वीपीय पठार पठारी क्षेत्र की प्राचीन क्रिस्टली शैलों में मिलते हैं। जैसे कोयला का लगभग जो नब संतानवे प्रतिशत भाग है वह दामोदर, सोन, महानदी, गोदावरी नदियों की घाटियों में पाया जाता है। पेट्रोलियम के आरक्षित भंडार असम में, गुजरात में, मुंबई हाई अर्थात अरब सागर के अपतटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। इन्हें आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पट्टियाँ हैं जहाँ पे खनिज संसाधन मुख्यतः मिलते हैं। ये पट्टियों के बारे में आपको याद रखना है। जैसे आपका हो गया आ, <clears throat> उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश, यहाँ पे आपको याद रखना है छोटा नागपुर का पठार झारखंड में, उड़ीसा का पठार, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ के कुछ भाग आते हैं उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश, जहाँ पे खनिज संसाधन आपको देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पे याद देखिएगा। इसके बाद अगर हम दक्षिण पश्चिमी पठार प्रदेश की बात करें तो इसमें आपका हो जाएगा कर्नाटक, गोवा और तमिलनाडु की उच्च भूमि, केरल, यहाँ पे भी आपको लौह धातुओं तथा बॉक्साइट के समृद्ध भंडार देखने को मिलेंगे, तो इन्हें भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद अगर हम उत्तर पश्चिमी प्रदेश की बात करें तो यह पट्टी जो है राजस्थान में अरावली तथा गुजरात के कुछ भागों पर विस्तृत है तथा यहाँ के खनिज धारवाड़ क्रम की शैलों से संबंधित हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, उत्तर पश्चिमी प्रदेश के जो खनिज हैं इनका संबंध धारवाड़ क्रम की की शैलों से संबंधित। राजस्थान जो है बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर, जिप्सम जैसे भवन निर्माण के पत्थरों में समृद्ध। आप याद देखिएगा जो राजस्थान है वह बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर, जिप्सम जैसे भवन निर्माण के पत्थरों में समृद्ध है और यहाँ पर मुल्तानी मिट्टी के भी विस्तृत निक्षेप पाए जाते हैं। जैसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा डोलोमाइट तथा चूना पत्थर जो है सीमेंट उद्योग के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट आप नोट डाउन कर लीजिएगा। जो डोलामाइट है और चूना पत्थर है ये सीमेंट उद्योग के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराते हैं। तो इसे आप याद देखिए। तथा गुजरात जो है अपने पेट्रोलियम निक्षेपों के लिए जाना जाता था, इनके बारे में भी आपको याद रखना है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट पट्टियाँ थी जहाँ पे आपको खनिज संसाधन भारत में देखने को मिलेंगे, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद हम और लौह खनिज की बात करें तो लौह खनिज के बारे में ये देख लेते हैं। तो लौह खनिज, लौह अयस्क, मैंगनीज, क्रोमाइट आदि जैसे लौह खनिज धातु आधारित उद्योगों के विकास के लिए एक सुदृढ़ आधार आधार प्रदान करते हैं। लौह खनिजों के संचय एवं उत्पादन दोनों में ही हमारे देश की स्थिति को जो है काफ़ी अच्छी है। वही अगर हम लौह अयस्क की बात करें तो भारत में लौह अयस्क प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। यहाँ एशिया के विशालतम लौह अयस्क आरक्षित क्षेत्र हैं। जैसे हमारे देश में इस अयस्क के दो प्रकार जैसे हेमेटाइट और मैग्नेटाइट, यानी कि लौह अयस्क के जो दो प्रमुख प्रकार हेमेटाइट और मैग्नेटाइट हमारे भारत में देखने को मिलेंगे तथा इनकी सर्वोत्तम गुणवत्ता के कारण जो है ये विश्व भर में भारी इनकी मांग रहती थी, इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद लौह अयस्क के कुल आरक्षित भंडारों का लगभग पंचानवे प्रतिशत भाग आपको उड़ीसा में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, कर्नाटका में, गोवा में, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु राज्यों में देखने को मिलेगा। उड़ीसा में लौह अयस्क आप याद देखिएगा, उड़ीसा में जो है लौह अयस्क कहाँ कहाँ मिलता है तो सुंदरगढ़, मयूरभंज, झार स्थित पहाड़ी श्रृंखलाओं में जो है और जो है लौह अयस्क मिले मिलते हैं कहाँ पे, उड़ीसा में। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ की महत्वपूर्ण खदान आपको मिलेगी उड़ीसा कौन कौन सी, गुरु मही <clears throat> गुरु महिसानी, सुआल सुलायपत, बादाम पहाड़ जिसको मयूरभंज के नाम से जानते हैं, उसके बाद केंदुझार तथा बोनाई सुंदरगढ़, ये इंपॉर्टेंट खदानें हैं जहाँ पे आपको लौह अयस्क मिलेंगे उड़ीसा में। तो इसके आप याद, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। झारखंड की ऐसी पहाड़ी श्रृंखलाओं में कुछ सबसे पुराने लौह अयस्क खदानें मिलती हैं, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके बाद अगला फैक्ट क्या है जो आपको याद रखना पड़ेगा, तो आप याद रखिएगा कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक में यहाँ पे आप देख रहे हैं और कर्नाटक में लौह अयस्क का निक्षेप जो है बल्लारी जिले के सुंदूर होसपेटे क्षेत्र में तथा चिकमंगलूर जिले की बाबा बुदन पहाड़ियों और कुद्रेमुख तथा शिवमोगा, चित्रदुर्ग, तुमकुरु जिले में कुछ हिस्से में पाए जाते हैं। तो ये कर्नाटक के एरियाज हैं जहाँ पे लौह खनिज देखने को मिलेंगे। वहीं अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के चंद्रपुर, भंडारा और रत्नागिरी जिले, तेलंगाना के करीमनगर, वारंगल जिले में, आंध्र प्रदेश के कुरुनूल, कुडप्पा, अनंतपुर जिले में तथा तमिलनाडु के सलेम, नीलगिरी जिले में जो है लौह अयस्क देख पाए जाते थे। इनके बारे में भी आपको याद रखना तथा गोवा भी लौह अयस्क के लिए महत्वपूर्ण उत्पादक के रूप में उभरा है, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। अगर हम मैग्नीज की बात करें तो लौह अयस्क के प्रगलन प्रगलन के लिए मैग्नीज एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है। इसका उपयोग लौह मिश्र धातु विनिर्माण में भी किया जाता है। मैग्नीज निक्षेप जो है लगभग सभी भू गर्भिक संरचनाओं में पाया जाता है। हालांकि मुख्य रूप से यह धारवाड़ क्रम से संबंधित है, यानी कि जो मैग्नीज है इसका संबंध किससे है, तो धारवाड़ क्रम की चट्टानों से संबंधित है मैग्नीज। इसके बाद आप यहाँ पे मैप के थ्रू भी आप देख पाएंगे, यह मैप है जहाँ पे लौह भारत में खनिजों का वितरण है। यहाँ से भी आप इनके बारे में जानकारी ले सकते हैं। वीडियो को पॉज करके आप इस मैप को आप देख सकते हैं। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है जो आपको याद रखना है, और उड़ीसा। उड़ीसा जो है आप याद रखिएगा मैग्नीज का अग्रणी उत्पादक, यानी कि उड़ीसा जो है मैग्नीज का अग्रणी उत्पादक है, तो इसे आपको याद रखना है। उड़ीसा के कौन कौन से क्षेत्र हैं जहाँ पे मैग्नीज का उत्पादन होता है, तो यहाँ पे आप याद रखिएगा बोनाई हो गया आपका, और कुंदर झू केंदुझर हो गया, सुंदरगढ़, गंगपुर, कोरापुट, कालाहांडी और बेला नागर स्थित यहाँ पे जो है आपको मैग्नीज का उत्पादन देखने को मिलेगा कहाँ पे, तो उड़ीसा में। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। वहीं अगर हम कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक एक अन्य प्रमुख उत्पादक है मैग्नीज का। यहाँ की खदानें धारवाड़, बल्लारी, बेलगामी, उत्तरी कनारा, चिकमंगलूर, शिवमोगा, चित्रदुर्ग तथा तुमकुरु यहाँ पे भी मैग्नीज का उत्पादन होता है तथा महाराष्ट्र में भी मैग्नीज का उत्पादन किया जाता है। महाराष्ट्र में कहाँ कहाँ, तो नागपुर में, महाराष्ट्र में कहाँ कहाँ, तो महाराष्ट्र में आपका एक नागपुर हो गया, उसके बाद भंडारा हो गया तथा रत्नागिरी जिले में जो है मैग्नीज का उत्पादन किया जाता है। तथा मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में आपका हो जाएगा बालाघाट, छिंदवाड़ा, निमाड़, मांडला और झाबुआ जिले में जो है मैग्नीज का उत्पादन किया जाता है मध्य प्रदेश में। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। वही अगर हम और लौह खनिज की बात करें तो लौह लौह खनिज में सबसे पहले आपको याद रखना है बॉक्साइट के बारे में। तो बॉक्साइट जो है एल्युमिनियम का एक प्रमुख अयस्क होता है, इसे आप याद रखिएगा। बॉक्साइट जो होता है यह एल्युमिनियम का एक प्रमुख अयस्क होता है तथा बॉक्साइट का संबंध जो है टर्सरी नीचे से चट मतलब टर्सरी जो चट्टाने होते हैं उनसे होता है। इसके बाद तथा नहीं सॉरी आप याद रखिएगा जो बॉक्साइट है यह मुख्यतः टर्सरी निक्षेपों में पाया जाता है तथा लेटराइट चट्टानों से संबंधित होता है बॉक्साइट। तो इसे आप याद रखिएगा उड़ीसा जो है बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो इसे आप याद रखिएगा जो उड़ीसा राज्य है यह बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। कालाहांडी तथा संबलपुर में जो है सबसे ज़्यादा बॉक्साइट का उत्पादन किया जाता है उड़ीसा में। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। वही अगर हम अब्र अधात्विक खनिजों यहाँ पे बॉक्साइट हमने पढ़ लिया, इसके बाद बॉक्साइट के बाद आपको पढ़ना पड़ेगा तांबा। तांबा देख लीजिए यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है। तांबा की बिजली की मोटरें, ट्रांसफार्मर और जनरेटर्स आदि बनाने में जो है तांबा का प्रयोग किया जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा यह एक मिश्र धातु योग्य अधातु वर्ग तथा तन्य धातु है। आभूषणों को सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए इसे स्वर्ण के साथ भी मिलाया, यानी कि आभूषणों को मजबूत बनाने के लिए जो है तांबे का इस्तेमाल भी सोने के साथ किया जाता है। आप याद देखिएगा तांबा जो है निक्षेप, तांबा का जो निक्षेप है मुख्यतः झारखंड के सिंहभूमि जिले में, मध्य प्रदेश के बालाघाट में, राजस्थान के झुंझुनू तथा अलवर जिले में पाया जाता है। आप याद देखिएगा तांबा का जो निक्षेप है झारखंड के सिंहभूमि जिले में, मध्य प्रदेश के बालाघाट में तथा राजस्थान के झुंझुनू और अलवर में पाया जाता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद हम अधात्विक खनिजों की अगर हम बात करें <clears throat> तो अधात्विक खनिज में आपको पढ़ना पड़ेगा सबसे पहले अभ्रक के बारे में। तो अभ्रक का उपयोग जो मुख्यतः विद्युत तथा इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योगों में किया जाता है। इसे पतली चादरों में विघटित किया जा सकता है जो काफ़ी सख्त और सुनम्य होती है। भारत में अभ्रक जो है मुख्यतः झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान में पाया जाता है। इसके पश्चात आप याद रखिएगा तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश में भी अभ्रक पाया जाता है, तो इसको आपको याद रखना है। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट कौन सा है, अब हम ऊर्जा संसाधनों के बारे में देखेंगे। हमने धात्विक और अधात्विक खनिजों को देख लिया, तो अब हम देखेंगे ऊर्जा संसाधनों के बारे में। तो ऊर्जा संसाधनों के लिए जो है खनिज ईंधन अनिवार्य है। ऊर्जा की आवश्यकता कृषि, उद्योग, परिवहन, अर्थव्यवस्था के लिए होती है। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस जैसे ईंधन जो जीवाश्म ईंधन के रूप में जाने जाते हैं, परमाणु ऊर्जा ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं। ये परंपरागत स्रोत समाप्य संसाधन यानी कि ऊर्जा के जो परंपरागत स्रोत हैं ये मतलब कुछ समय बाद समाप्त हो जाएंगे। जैसे कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं जो आगे आने वाले समय में ये समाप्त भी हो सकते हैं, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद आप याद रखिएगा कोयला जो ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है उसमें कोयला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप याद रखिए कोयला जो है महत्वपूर्ण खनिजों में से एक है जिसका प्रयोग ताप विद्युत उत्पादन तथा लौह अयस्क के प्रगलन के लिए किया जाता है। कोयला मुख्य रूप से दो भूगर्भिक कालों की शैल क्रमों पाया जाता है, जैसे गोंडवाना और टर्सरी निक्षेप, यानी कि गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें होती हैं इसमें जो है कोयला सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि किस प्रकार के चट्टानों में कोयला पाया जाता है। तो जो गोंडवाना क्रम की चट्टानें होती हैं कोयला उसमें सबसे अधिक मिलता है। भारत में कोयला निक्षेपों का लगभग 80% भाग बिटुमिनस प्रकार का तथा गैर कोककारी श्रेणी का, यानी कि भारत में जो 80% कोयला है वो बिटु बिटुमिनस प्रकार का पाया जाता है। जैसे आप याद रखिए गोंडवाना कोयले के प्रमुख संसाधन पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश स्थित है, इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण गोंडवाना कोयला क्षेत्र आपको मिलेगा दामोदर घाटी में स्थित, यानी कि भारत में जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण गोंडवाना कोयला क्षेत्र है वह दामोदर घाटी में देखने को आपको मिलेगा, तो इसे आपको याद रखना है। इसके बाद सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण कोयला खनन केंद्र है मध्य प्रदेश का सिंगरौली है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो कोयला खनन केंद्र है वह मध्य प्रदेश का सिंगरौली जिला है, तो इसे भी आपको याद रखना है। इसके बाद यह मैप है परंपरागत ऊर्जा स्रोत का, तो इसे भी आप याद रखिएगा। परंपरागत ऊर्जा स्रोत का यह मैप है, इसको आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद अन्य चीज़ें आपको क्या पढ़ने, पेट्रोलियम के बारे में पढ़ लीजिए यहाँ पे। तो पेट्रोलियम से रिलेटेड आप याद रखिएगा कच्चा पेट्रोलियम द्रव तथा गैसीय अवस्था में हाइड्रोकार्बन से युक्त जो कच्चा पेट्रोलियम द्रव होता है, यह गैसीय अवस्था के हाइड्रोकार्बन से युक्त होता है तथा इसकी रासायनिक संरचना रंगों और विशिष्ट घनत्व में भिन्नता पाई जाती है। यह मोटर वाहनों, रेलवे तथा वायुयानों के अंतर्दहन ईंधन के लिए ऊर्जा का एक अनिवार्य स्रोत है। इसके अनेक सह उत्पाद जैसे पेट्रो रसायन उद्योगों जैसे कि उर्वरक, कृत्रिम रबड़, कृत्रिम रेशे, दवाइयाँ, वैसलीन, स्नेहकों, मोम, साबुन और अन्य शोधन सामग्री में प्रक्रमित किए जाते हैं। तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। अगर हम प्राकृतिक गैस की बात करें तो वहीं पेट्रोलियम के कौन कौन से क्षेत्र हैं उसको देख लीजिए आप। तो असम में डिगबोई, नाहरकाटिया, मोरान महत्वपूर्ण और पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र हैं, तो इसे आपको याद रखना है। इसके बाद आप याद देखिएगा किसके बारे में, प्राकृतिक गैस के बारे में। तो गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना जो उन्नीस सौ चौरासी में सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम के रूप में प्राकृतिक गैस के परिवहन एवं विपणन के लिए की गई थी। गैस के को सभी तेल क्षेत्रों में तेल के साथ प्राप्त किया जाता है, किंतु देखिएगा, किंतु इसके इसके अपरिष्कृत पेट्रोलियम जो है टर्सरी युग के अवसादी शैलों में पाया जाता है, तो इसे भी आप याद देखिएगा। इसके बाद अगर अपरंपरागत स्रोत की बात करें तो इसमें आपका आ जाएगा कोई, आप याद देखिएगा अपरंपरागत कोयला ऊर्जा क्षेत्र में क्या क्या आता है आपका, तो जैसे आपका सौर ऊर्जा हो गया, पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा और जैव भार बायोमास ऊर्जा जो है ये आपके अपरंपरागत ऊर्जा के स्रोत तथा ये कभी कभी नहीं खत्म हो सकते हैं। तो इसे भी आप याद देखिएगा। परंपरागत ऊर्जा के स्रोत में आपका होता है कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, नाभिकीय ऊर्जा जो खत्म हो सकते हैं, परं-, परंतु जो अपरंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं ये कौन-कौन से होते हैं, आपका सौर ऊर्जा हो गया, पवन ऊर्जा हो गया, जल जल, भूतापीय ऊर्जा और जैव भार, ये आपके होते हैं। ये किस प्रकार के होते हैं, तो अपरंपरागत ऊर्जा के स्रोत होते हैं। आप याद देखिएगा अपरंपरागत स्रोत अधिक आरंभिक, आप याद देखिएगा अपरंपरागत स्रोत अधिक आरंभिक लागत के बावजूद जो है अधिक टिकाऊ, पारिस्थितिकी अनुकूल तथा सस्ती ऊर्जा उपलब्ध कराते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि आ, हमारे परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कौन-कौन से हैं और अपरंपरागत ऊर्जा के स्रोत कौन-कौन से हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। यहाँ से आपके एग्जाम में डेफिनेटली प्रश्न देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम प्रमुख नाभिकीय ऊर्जा की बात करें तो नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन क्षेत्र कौन-कौन से हैं, तो आपका मिलेगा तारापुर महाराष्ट्र में, कोटा के पास रावतभाटा राजस्थान में, कलपक्कम तमिलनाडु में, नरोरा उत्तर प्रदेश में, कैगा कर्नाटका में और काकरापारा गुजरात में ये प्रमुख नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र हैं। तो दोस्तों यह जो टॉपिक था खनिज संसाधनों का, इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते हैं जो आपकी एनसीईआरटी की बुक में दिए हुए थे उसको हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.